नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel. दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में SSC CGL Mains का जो CUTOFF है मेरे भाई कितना रह सकता है। जी हाँ दोस्तों, MAINS 2023 का जो CGL का CUTOFF है कितना रह सकता है, तो इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। इस वीडियो के माध्यम से आपको सारी चीज़ें बताएंगे और साथ ही साथ बताएंगे कि दोस्तों कि MAINS का जो मिनिमम क्वालि मिनिमम जो CUTOFF है दोस्तों कितना रह सकता है, ठीक है। तो इसके बारे में भी जानकारियाँ देंगे। तो वीडियो को लाइक वगैरह अगर नहीं किए हैं तो कर दीजिए और चैनल पर अगर पहली बार विजिट किया तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे होंगे, यहाँ पे आपको दिया गया है SSC CGL 2022 minimum final CUTOFF। तो 2022 में जो मिनिमम फाइनल CUTOFF गया था दोस्तों कितना गया था, इसकी जानकारी आपको यहाँ पे दी गई है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर बात करें हम यूआर कैटेगरी की तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि दो सौ इक्यानवे पॉइंट कुछ गया था, ठीक है। और पीडब्ल्यूडी की बात करें तो इक्यानवे पॉइंट कुछ गया था। वीएच का CUTOFF देख सकते हैं, ओबीसी का देख सकते हैं दो सौ पचासी पॉइंट कुछ गया था। एचएच का देख सकते हैं उन उन्यासी पॉइंट कुछ गया था। और ओएच का देख सकते हैं, इधर से ईएसएम का देख सकते हैं यानी कि एक्स सर्विसमैन का, एसटी का CUTOFF देख सकते हैं, एससी का देख सकते हैं, ईडब्ल्यूएस का देख सकते हैं। तो सारे डेटा आपको यहाँ पे दिए गए हैं दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये है मेरे भाई 2022 का CUTOFF। ये आपको इसलिए दिखा रहा है जिससे एक मोटा मोटा अंदाज़ा हो जाए। अगर बात करें दोस्तों कि इसमें टोटल पोस्ट की कितने पदों पर यह जो भर्ती है इसको निकाला गया था 2022 में, तो मेरे भाई अगर बात करें 2022 की तो छत्तीस सौ सॉरी छत्तीस हज़ार एक पदों पर आपकी ये जो भर्ती है इसको निकाला गया था, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार की वैकेंसी इसमें निकाली गई थी 2022 में। आइए समझते हैं 2023 में कितने पोस्ट निकाले गए थे दोस्तों और जो CUTOFF है किस तरह के देखने को मिल सकता है। जो आपका मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रखा गया है दोस्तों, कौन से कैटेगरी के लिए कितना रखा गया है, तो इसके बारे में आपको बताते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद आपको दिखाते हैं कि MAINS का जो CUTOFF है मेरे भाई कितना रह सकता है, तो आइए दिखाते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे होंगे SSC CGL 2023 वैकेंसीज, ठीक है। कौन से कैटेगरी में कितना पोस्ट आपका निकाला गया था तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर बात करें लेवल एट की तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यूआर में था आपका 102, एससी में एससी की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अड़तीस था, एसटी की बात करें तो 19, ओबीसी का 69 था, ठीक है। और ईडब्ल्यूएस का देख सकते हैं 25, और टोटल की अगर बात करें तो दो सौ तिरपन था आपका। ये लेवल एट का है, ठीक है। लेवल सेवन का भी देख सकते हैं आप यहाँ पे उन्नीस सौ पचास, छः सौ अट्ठानवे, तीन सौ सात, सात सौ अट्ठाईस, तीन सौ पैंतालीस। अगर टोटल की बात करें तो चार हज़ार अट्ठाईस। लेवल सिक्स का देख सकते हैं, लेवल फाइव का देख सकते हैं, फोर का देख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से सारे डेटा आपको यहाँ पे दिए गए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर टोटल की बात करें दोस्तों तो टोटल आठ हज़ार चार सौ चालीस पदों पर आपकी ये जो भर्ती है इसको निकाला गया था। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सीपीटी का देख सकते हैं, डीएसटी का देख सकते हैं, नॉन सीपीटी डीएसटी का देख सकते हैं कितने पदों पर आपकी जो भर्ती है इसको निकाला गया है। तो आप यहाँ पे सारे डेटा देख सकते हैं और समझ सकते हैं किस तरीके से इसमें जो पोस्ट आपकी आई थी वो किस तरीके से आपको देखने को मिली थी।
ठीक है, तो भैया कुछ इस तरीके की इन्फॉर्मेशन है। तो आइए समझ लेते हैं दोस्तों आपका जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रखा गया था कौन से कैटेगरी के लिए कितना रखा गया था, तो उसके बारे में आइए डिस्कस कर लेते हैं। फिर उसके बाद आपको बताते हैं कि आपका जो कट ऑफ है किस तरीके से देखने को मिल सकता है। तो मेरे भाई आप यहाँ पे देख सकते हैं SSC CGL TIER-2 का जो एग्जाम पैटर्न था वो किस तरीके से था। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे सारे सेक्शन आपको दिए गए हैं, मॉड्यूल दिए गए हैं, ठीक है, सब्जेक्ट आपको यहाँ पे दिए गए हैं, number of question, marks, weightage और ड्यूरेशन, मतलब टाइम ड्यूरेशन कितने समय के लिए दिया गया था, ठीक है। तो इसके बारे में जानकारी आपको यहाँ पे दी गई है। अगर सेक्शन वन में देखा जाए तो सेक्शन वन में आपसे दो सब्जेक्ट से सवाल पूछे गए थे। पहले नंबर की बात करें तो भैया आपका था मैथ और दूसरे नंबर की बात करें तो आपका था रीजनिंग, ठीक है। तो अगर बात करें नंबर ऑफ़ क्वेश्चन की तो भैया मैथ से आपसे तीस प्रश्न पूछे गए थे और रीजनिंग से आपसे तीस प्रश्न पूछे गए थे। अगर मार्क्स की बात करें दोस्तों तो नब्बे नब्बे मार्क्स का था आपका। वेटेज आप देख सकते हैं तैंतीस परसेंट दोनों में था और टाइम ड्यूरेशन की बात करें तो एक घंटा इसमें दिया गया था। आइए समझते हैं सेक्शन टू के बारे में। तो सेक्शन टू के बारे में अगर बताएं दोस्तों तो आपको भी पता है कि मॉड्यूल वन की अगर बात करें तो इसमें क्या था, इंग्लिश से आपके प्रश्न पूछे गए थे और दूसरे वाले की बात करें तो जनरल अवेयरनेस से आपके प्रश्न पूछे गए थे। इंग्लिश से बात करें तो नंबर ऑफ़ क्वेश्चन आपके थे पैंतालीस और जनरल अवेयरनेस की बात करें तो आपके प्रश्न थे पच्चीस। मार्क्स की बात करें तो एक सौ पैंतीस आपका था इंग्लिश में और जनरल अवेयरनेस की बात करें तो इसमें था आपका पचहत्तर, ठीक। वेटेज आप देख सकते हैं पैंतीस परसेंट और उन्नीस परसेंट रखा गया था और एक घंटा इसमें भी आपको समय दिया गया था। सेक्शन थ्री में देख सकते हैं दोस्तों आप यहाँ पे मॉड्यूल वन की बात करें तो कंप्यूटर टेस्ट आपका लिया गया था, कंप्यूटर से प्रश्न आपसे पूछे गए थे। अगर बात करें कितने प्रश्न पूछे गए थे तो भैया बीस प्रश्न आपसे पूछे गए थे, साठ मार्क्स का, यानी प्रत्येक प्रश्न आपका था तीन मार्क्स का, यानी कि साठ नंबर का पूर्णांक इसमें रखा गया था। सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का था दोस्तों, ठीक है। ये कट ऑफ में आपका नहीं जुड़ेगा, तो ऐसे में अगर आपको लग रहा है कि सर ये भी कट ऑफ में आएगा तो ऐसा कुछ नहीं है मेरे भाई, ये सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का था। और इसके लिए जो आपको समय दिया गया था दोस्तों इन दोनों के लिए आपको दिया गया था पंद्रह मिनट दोनों के लिए, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार की, तो भैया कुछ इस प्रकार की इन्फॉर्मेशन है। तो उम्मीद करते हैं यहाँ से सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। तो आइए समझते हैं दोस्तों आपका जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स था वो कितना था, कौन से कैटेगरी के लिए कितना मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रखा गया था, तो आइए इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि आपका जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रखा गया था वो किस तरीके से रखा गया था। तो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स की बात करें तो भैया tier tier one, section one, section two, module one, तो सेक्शन थ्री, ठीक है, paper one, tier two, paper two और paper three, tier two examination are follows. तो इनमें जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रखा गया था दोस्तों, अगर बात करें हम you are category की तो इसमें रखा गया था आपका तीस परसेंट। ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस के ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की बात करें तो इसमें रखा गया था आपका पच्चीस परसेंट। आप अगला देख सकते हैं, अगर सभी कैटेगरी की बात करें तो इनमें रखा गया था आपका बीस परसेंट, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार की आपका जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है इसको रखा गया था। और आप यहाँ पे देख सकते हैं मिनिमम परसेंटेज की बात किया जाए तो इसमें देख सकते हैं आप यहाँ पे डीएसटी की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इनके लिए जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रखा गया था दोस्तों, ये रखा गया था आपका यूआर कैटेगरी की बात करें तो बीस परसेंट, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की बात करें तो पच्चीस परसेंट, और सभी कैटेगरी की अगर बात किया जाए दोस्तों तो इसमें रखा गया था आपका तीस परसेंट, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपका रखा गया था दोस्तों। आइए समझ लेते हैं आपका जो कट ऑफ है कितना रह सकता है। तो सबसे पहले आपको बताते हैं दोस्तों SSC CGL Mains का जो कट ऑफ है जो हमारे द्वारा तैयार किया गया है वो कितना किया गया है, तो आप तक शेयर करते हैं। काफ़ी ज़्यादा एनालिसिस किया है दोस्तों, उस हिसाब से हमने कट ऑफ निकाला है। तो आइए समझ लेते हैं कि आपका जो कट ऑफ है हमारे द्वारा कितना रह सकता है। तो आपको बताते हैं दोस्तों SSC CGL SSC CGL mains का जो कट ऑफ है वो कितना रह सकता है, ठीक है। मेंस का जो कट ऑफ है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ दोस्तों वो कितना रह सकता है हमारे द्वारा जो तैयार किया गया है वो चीज़ आपको बताते हैं। अगर हम बात करें दोस्तों यूआर कैटेगरी की, तो भैया अगर आप यूआर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपका जो सेफ स्कोर रहने वाला है इस बार कितना रह सकता है, तो वो चीज़ आपको बताते हैं। अगर 316 प्लस बन रहा है आपका, ठीक है, 316 अगर प्लस आपका बन रहा है मेरे भाई तो आपका हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप बिल्कुल सेफ स्कोर पर हैं, बिल्कुल निश्चिंत रहें। और अगर बात करें हम ओबीसी कैटेगरी की, तो भैया ओबीसी वालों का रह सकता है 312 प्लस अगर इनका बन रहा है तो ये बिल्कुल सेफ स्कोर पर है। और अगर बात करें हम ईडब्ल्यूएस की, तो भैया ईडब्ल्यूएस का बता देते हैं 309 प्लस अगर इनका बन रहा है तो ये बिल्कुल सेफ स्कोर पर है, ये सेफ स्कोर है दोस्तों, ठीक है। और अगर बात करें हम एससी कैटेगरी की कि सर एससी वालों का कितना रह सकता है, तो एससी वालों की बात करें अगर 290 प्लस इनका है तो ये बिल्कुल सेफ स्कोर पर है। और एसटी की अगर बात करें तो 280 अगर प्लस इनका बन रहा है, ठीक है, 280 है दोस्तों, 280 प्लस अगर इनका बन रहा है तो ये भी बिल्कुल सेफ स्कोर पर है। तो आपका SSC CGL Mains का जो कट ऑफ है मेरे पे कुछ इस प्रकार से देखने को मिल सकता है। आइए समझ लेते हैं दोस्तों SSC CGL 2023 Mains का जो मिनिमम कट ऑफ है वो कितना रह सकता है, तो आपको ये चीज़ बताते हैं। SSC CGL SSC CGL mains का जो मिनिमम कट ऑफ है मेरे भाई वो कितना रह सकता है, ठीक है, मिनिमम कट ऑफ, तो इसके बारे में आपको बताते हैं ये कितना रह सकता है। यूआर कैटेगरी के लिए इनका जो कट ऑफ है रह सकता है 306 से अगर 310 तक इनका बन रहा है, ठीक है, तो अगर इनका इतना बन रहा है तो हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर बात करें हम ओबीसी कैटेगरी की, तो भैया ओबीसी वालों का रह सकता है 302 से 306 तक आपको देखने को मिल सकता है दोस्तों। आइए समझ लेते हैं, ओबीसी का तो बता ही दिए हैं। बात कर लेते हैं दोस्तों ईडब्ल्यूएस की। तो भैया ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ अगर बताएं तो 300 अगर प्लस हो रहा है इनका, ठीक है, 300 से 305 तक अगर इनका बन रहा है तो इनका हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये था आपका ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ। अगर बात करें एससी कैटेगरी की तो भैया एससी वालों का जो कट ऑफ है रह सकता है 278 से 282 तक इनका जो कट ऑफ है देखने को मिल सकता है दोस्तों। एसटी कैटेगरी की बात करें मेरे भाई, एसटी कैटेगरी की बात करें मेरे भाई तो इनका जो कट ऑफ है रह सकता है 271 से 276 तक इनका जो कट ऑफ है देखने को मिल सकता है। इस प्रकार से आपका जो कट ऑफ है देखने को मिल सकता है। तो दोनों कट ऑफ हमने आपको बता दिया, ठीक है। उम्मीद करते हैं यहाँ से सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर आपको कुछ डाउट्स होता है या फिर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको ना समझ में आई हो तो आप कमेंट्स करके हमसे पूछ लीजिएगा, ठीक है। जो भी चीज़ें हैं बताएंगे आपको। वीडियो को लाइक नहीं किया मेरे भाई तो लाइक कर दें और चैनल पर अगर पहली बार विजिट किए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब कर लीजिए। जितने भी Latest Update होते हैं दोस्तों हम आपको यहाँ पे प्रोवाइड करते रहते हैं, तो ऐसे में चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। आगे जैसा भी अपडेट होगा इन्फॉर्म करेंगे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।